ओडियरी स्टुदेंट्स और रिस्पेक्टेड वीवर्स मैसल प्रीतम सर और वी विल सी थे नेक्स लेशन आप सेकंड स्टेंडर्ड और वी अविए विए प्लिटेड जो में जो में ना रहे थे तो उस पिकनिक में हमने कितने सारे शेप देखे फिर उनको हमने डिटेल में पढ़ा कि उसमें एजेस कितने हैं कॉर्नर कितने हैं और उसके बाद उनके सर्फेस कैसे हैं कौफ सर्फेस हैं फ्लैट सर्फेस हैं फिर हमने लाइन के साथ फन भी किया लाइन के साथ फन करते हुए लास्ट में हमें एक होमवक मैंने आपको दिय था उन्हीं चीज़ को और भी हम डिटेल में यहां पर पढ़ेंगे तो यह पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हमारा जो चैनल है दा आरे अकैडमी चैनल यहां पर आपको फर्स टेंडर से लेकर के 12 टेंडर तक के सब्सक्राइब करेंगे तो आप इसे अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ अपने रिलेटिव उसके साथ इसे शेयर भी करिए ताकि उन्हें भी इसका बेनेफिट मिल सके तो आइए डियर इस्टुएंट हम स्टार्ट करते हैं अब यहां पर कह रहा है कि आप पिक्चर को देखिए यह आला पिक्चर आप देख रहे हैं ना क्या है मैच बॉक्स है उसे हमें ट्रेस करना है उसके एजस को एजस मतलब वह पॉइंट या फिर कह सकते हो कि वह लाइन जहां पर की सर्फिस एक एंड होता है उसके जो भी एजस हैं हमने काउंट किये हैं सीखे भी हैं उस ऑब्जेक्ट को पैंसिल के तुरू ड्रॉ करना है का करना है और ड्रॉ करने के बाद उस ऑब्जेक्ट वहां से हटा देने के अब्जर्व करोगे की वह कौन सा टाइप का है तो हमने यहां पर बेदेख लाकी मैच बॉक्स है उसको भी हमने पैंसिल से देखे यहां पर आजाईए हम अब देखते हैं कि कौन कौन से यहां पर हमें मिल रहे हैं तो यहां पर जो हमारा मैच बॉक्स था तो उससे हमें यह शेप मिला तो यह शेप को मैंने आपको लास्ट टाइम बता ना क्या कहते हैं अगर इसके अपोजिट साइट से एक को लें देखिए यह वाले अपोजिट साइट से न आप देख सकते कि दोनों सेम सेम दिख रहे हैं और यहां पर भी यह दोनों भी अपोजिट हैं तो यह दोनों भी सेम सेम दिख रहे हैं तो ऐसे को हम कहते हैं रेक्टेंगल क्या कहते ह तो वन साइड जो भी यह राउंड शेप में था डोन्नों क्या है वह तो से हमें क्या मिल गया सरकल जो कि लास्ट साइब अच्छा नहीं में बना है बट आप देख सकते हैं काफी अच्छा सरकल बनाए दम गोल होना और इसका क्योंकि जो उसका एज था उसी को हमने ट्रेस किया था तो उस ट्रेसिंग से मैं पता चला कि उसको एक एज तो है जो की कर्वड सर्फेस बता रहा है और कर्वड एज है बट कोई भी स्ट्रेट साइड नहीं है जैसे इसके अंदर फॉर साइड से ना आप देख सकत क्या है कि this is a triangle ये एक triangle बना रहा है और triangle has three sides और triangle में कितने sides होते हैं तो यह हमने three sides देख लिए देन हमारा जो dice था जिससे कि हम लूड वगरा खेलते हैं तो उसको अगर हमने trace किया तो हमें क्या मिल गया हमें मिला इस तरीकी का structure और इस तरीकी के structure को हम कहते हैं square क्योंकि इ होते हैं equal होते हैं तो square has a four sides क्योंकि rectangle में भी four sides है और square में भी four sides है तो दोनों में कुस्तों हमें difference होना चीए ना तभी तो एक rectangle कहलाएगा हमारा क्या कहलाएगा तो यह हमारा हो गया रेक्टेंगल और यह हमारा हो गया square क्या हो गया square क्योंकि इसके all sides equal है इसके सिर्फ opposite sides equal होते हैं तो dear students यहां पर हमें कुछ activity करनी के लिए कह रहा है कि the fun ट्राइद फ़न activities given below जो भी fun वाली activities है आपको try करनी है तो activity one है make a paper boat आपको एक paper boat बनानी है unfold it and count the numbers of triangles and four sided figures and color any two triangles and four sided two figures तो dear students इसे आप घर पे complete करिए कोशिश करिए करने की और next video में अगर possible हो सका तो मैं आपको खुद से बताऊंगा आपको एक paper boat बनानी क्या बनानी है paper boat लाइब मैं आपको वीडियो बना करके बता दूँगा paper boat बनाईए उसे unfold करिए paper boat बना देने के बाद सको फिर से unfold फिर से simple page कर देजिए अब simple page करने के बाद count करिए गिनिये कि उसमें कितने triangles बने हैं और कितने four sided figure four sided figure में आपका rectangle भी हो सकता है square भी हो सकता तो कितने बने हो आपको count करना है फिर color any two triangles आपको दो triangles को क्या करना है color करना है and four sided two figures और four sided जो भी होंगे two figures को क्या करने है color करने है और यह activity आपको complete करनी है घर पे activity two है मेक triangles and four sided figures using match sticks and small wooden strips आपको match box में जो sticks होती है उनका यूज़ करना है triangle बनाने के लिए और four sided figure बनाने के लिए आप या तो stick जो वूडन स्ट्रिप रह जाती है या फिर आप देखते हो कि कुछ चम्मच वेगरा ऐस्क्रिम खाने के लिए मिलते हैं स्पून वेगरा उससे भी आप बना सकते हो तो उससे आप बनाईए एक्टिविटी कंप्लीट करें एक्टिविटी 3 है कि फाइंड आओट टूल्स ऑफ गेम्स इन विच यूज सी ट्रैंगल्स फॉर साइड़ फिगर्स एंड सर्कल अब आपको ऐसे टूल्स गेम्स के ऐसे टूल्स ढूनने हैं देखने हैं अभी गेम खेलने के लिए कौन कौन से टूल या फिर कौन कौन से चीज़े जैसे कि आप का यूज सर्कंड आपके पास गास चला होता है यह वह घर के सीज़े बहुत स्वारे आप रखते ओ पॉट चोट छोट चोटी चीज से डॉल व Image चीजों को करना है तो यह activity बहुत easy आप easily कर लोगे make a picture using the shape triangle then four sided figures and circle four sided figure में rectangle भी हो सकता है आपका और square भी हो सकता है तो dear students यह थे आपकी activities इसे complete करी जैसा यह और fourth activity तो आपने last lesson में भी देखा था जिसे हमें color करना था और इस तरीके से आप complete करिए क्योंकि यह lesson यहाँ पर complete हो में भी थे हमने कौन से start किया था sphere तक देखा देन हमने यहाँ पर four sided figure देखा rectangle circle देखा triangle देखा and then square यह भी four sided figure है बट यह क्यों हमारा square हो कि इसके all sides equal होते हैं rectangle में सिर्प opposite हमने सामने के जो sides होते हैं वो equal होते हैं तो dear students अगर आपको यह video अच्छा लग रहा है तो इसे like कर लिए next video में मिलेंगे नए explanation के साथ तब तक के लिए goodbye and check